पहला नमबर तो फार्ट मैच कर गया ओ मैं गाड दूसरा नमबर टू ओ ग्रेट दूसरा नमबर पे मैच कर गया आज अगर जॉनी करोड़ोपती बन जाएगा तो कल कृष्मस धूम दॉम से मनाएगा स्टेला ठीक साथ बजे घर आजाना थॉमस भी आ रहा है जॉनी तो रहेंगे है आज क्रिस्मस इपर टीवी पर बहुत अच्छा मैसेज आने वाला है सब मिलकर सुनेंगे प्रभु इशू हम सब को आशिश देखा प्रभु इशू की शरण में जाने से जीवन को लक्ष मिल जाता है अर्य मज़ा गया अरे साथ टिटों के नमरा मैच लीओ तो क्या हुआ आठ वे टिकर के नमर तो मैच हो गया है इसके छे नमरों भी से पांच नमर मैच हो गया है अब छटा नमर भी मैच हो जाएगा तो मैं छुट्टी कर चुड़ों को एप्रभु मुझे पैसा नहीं चाहिए उझे तो बस सुक शालती चाहिए पैसे से क्या कुछ नहीं होता हाँ इस नहीं लगी नहीं लगी नहीं लगी और तो नहीं लगी तुमने पिर लोट्री की टिकेट खड़ी दे? वो क्या ने अच्छी ली? तुम्हें बता है? लोट्री जुआ है, गेंबलिंग है एंग गेंबलिंग इस असे यह पाप है यह पाप सिर्फ एक नंबर से अच्छा है में बदलते बदलते रहे ज़ए क्या मतलब? मतलब यह कि छे नंबरों में जे पांच नंबर मैच हो गए पांच नंबर मैच हो गए अगर छटा नंबर मैच हो गया था ना तो आज हमारे पास दो करोड रुपीज तू करोड रुपीज अगर जो करोड हमारे पास होते ना तो तुम कभी नहीं कहते यान देंगे से सिल्ख, चुके बदल चुपते हो थे हमारे दिन, तुम कभी नहीं सुद्रोगे मैंने तुम को कितना टाइम समझाया, कि जीसिस ने हमको जितना दिया, काफी है, हमको बिना अशीश के पैसे नहीं चाहिए और अगर तुम्हें जादा पैसे चाहिए, तो इमानदारी से मेहनत करो, लालज के पैसों में विश्वास मत करो इश्यू मसी, हमारा जीविद प्रभू है, उसमें विश्वास रखो अरे मैं भी उसे मानता हूँ यार पाप करने वाले प्रभू को नहीं मान सकते तुम्हारे लिए अच्छा है कि लॉट्री के टिक्टो में पैसे बर्बाद करने की बजाए, किसी गरीब को दान दे दो उससे प्रभू तुम्हें आशिश देंगे तुम्हें हर तरह की खुशी देंगे सुख देंगे प्रभू सुख देंगे? तुम्हानते क्यों नहीं कि लालच पाप है एक गिलास पानी मिलेगा यह पाप और सच्छाए की चक्रवाद तुम्हें पड़ी देना मैं जल्दी में हूँ, मैं जा रहा हूँ, क्या अर्य पाप रही सत्या नास इस छोटे से घर में यही होता है कभी मैं समान पर गरता हूँ, समान मुझ पर गरता है अरे लोट्री लगेगी तो बड़ा सा घर ले लूँगा यहां मैं वाइफ को ढूंड़ हूँ, वाइफ मुझे ढूंड़े और वाइफ के मुझे जांड़ सुने मुझे बरसो भीच जा है क्या हुआ? क्या हुआ हुआदे यह ले, बंगला घ 사la बंगला? दढ़ी डाटी दढ़ी डाटी दढ़ी डाटी शाम को केक लेकराना, बड़ा साके हाँ डाटी स्ट्रोबरी वाला केक लेकराना वो मुझे बहुत अच्छा लगता है नहीं मुझे बटर स्कॉच वाला चाहिए तुम्हारे पसंद के केक में ला दूगा, ओके? ये! ये क्या है? ये! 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 बाई! अपरी अप्री बड़ो चिलाएगा अजिए बैटो गोगो, सावरी लेकी नियमानेगा नहीं बुलेगा स्कूटर बदल, साइकल बदल, ये! ये! क्या करो मैं? Boss, मैं आगे है Boss Johnny अब आज फिर लेठो गए Boss, मेर स्कूटर खराब हो गयता मैं किसी की साइकल लेकर लेकरागाँ Nonsense, you are a nonsense guy बातें बनाने से और ड्रीम्स देखने से लाइफ नहीं चलता अब बलाने के लिए मेहनत करनी पड़ती है इमानदारी से काम करना पड़ता है इमानदारी से काम करोगे तो परमेशो भी तुमसे खुश होगा इमानदारी से काम करो तो तुम्हें खुद बखुद पैसे लेने का हक होगा तुम अपने आप पर गर महसूस करोगे और तुम्हारी मूचें उंची उंची, उंची, उंची हो जाएक मुच्छ्ड अपनी मुच्छों पर बहुत घमंड है बवकूफ, बगार मुच्छों के ताओ देता है काम में दिल नहीं लगता लेकिन नाटक बाजी में दिमाया खुब चलता है अचे Get out? Yes जा कर जा करना अपना काम सभालो मैं मैं मार्कर जा रहा हूँ और सब के खाल अपना Wow wow what a nice man, very nice man अरे परमेश्वर करें इसाथ प्यारा बास हर रेत को मिले Is that you? आज उनों में तो बहुत प्यार किया उनों मुच्छ से कहा कि तुम अवल गर्दे के महनती इंसान है आमको तुमारे उपर प्रॉड फील होता जी ओडी उनको भी है और पता हम उनों मुझे एडवाइज भी दिया ओ दसो जी बहुत से मुझे कहा के दो चीज़ जिंदगी में कभी बदलना नहीं कुछ शाट और पैंटे ओ नहीं जा स्कूटर और ये नौकरी जानी भाई आप तो ग्रेट हो थैंक यू बेर मिचापने मुझे बता जिया कंफर्म हो गया मुझे तो पता ही नी था थैंक यू पाई साब इस पार किसमस में पार्टी नहीं दिती तो पूत बुरा होगा अरे पार्टी मिलेगी पार्टी मिलेगी एक पार मेरी लॉट्टी जगाने तो हो इनमें से एक तो लगेगी फिर मेरी किसमत जगेगी मुझे बूब हो पार्टी मेरी करको था करुष बीक स्टोर्प्रेट आँर इस्यूंए अगर जाए हुआ है इसे लिए अचिता हमे कि जो जानी हम अचिता, हम् lesson कि अच्छिए कि अचिता है सब्सक्री है। से अचिता हुआ है अचिता निए हम आख है में निए हम्यू आख से दिए इन तोर। यह जाए तक मिल जागी हैं तक एक यूज़ ने निग जा एक यूज़ एक रख रहे घ्रीज देखो हमें क्रिस्मस के लिए सो केक के अडर बिले हैं और बंदे ना हजार पेड़ांस भी दिया हैं अब फाओ केक बनेंगे कैसे ओ जी वले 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 व पिछतर केक तो अपड़े पास पहले से त्यार है अच्छा ठीक है जॉनी तुम है ना अवन पर बैठना और टेंपर्चर कंट्रोल करना तुम दो चलो मैदा शक्कर निकालते हैं त्यारी कच्छा है जी वले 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 करिद से अवले वले वले है ज sätt ब से हाँ तुम में ने तुम तुम पिर लेटा है? मैं ने काम कर रहा हूं तुम फिर लेटा है? आप सॉरी सर्व मेरा स्कूटर खराफ हो गया था क्या स्कूटर बदलो ये नाओखरी बदलो, समझाए? लेकिन बहुष्ट आइसे क्या था? क्या था क्या था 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 क्या था, ये चा सॉरी। याणच। कर थो फसके र ticket क्मों स्कूटर कर में शेवर कर में ये तकता क्यारी में बदलो अब जोड़ यह क्या होगा? ओ जो जोनी तुमने सारे केक जला दिया अब उमका स्किमर को क्या जबाद देंगे? ऐसा कभी नहीं हुआ अलो अलो अब भूभ रेखेगा तो क्या होगा? अब जोनी तुमसा अपना देखना का बंद करेगा? कुरा सत्या नाज कदिया हत्ता पीचा हटो अब विसमस एपर सौ केक का ओदर था अब क्या करोगे? अब करोगे? यह थिदट नहीं कहा रहा है ? कहा रहा है? इस चैक यह किसमे जलाया है? जानी यिसारे केग तुमने तराये हे, त्तियानास हो किया है, या इंफ्यों अ मैं गोट पर नथिगी, जाओ, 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 गदाओ, गदाओ वर्म हाथ आफ से तमारी च्टकी, तुम लोग मेरा मुगा देख रहो, जाब पंगा ताम करो! मैं अपने बच्चों को क्या जवाब दोंगा डाड़ी डाड़ी शाम को केक लेकर आना बड़ा सागे प्लीज डाड़ी प्लीज डाड़ी मेरे शाम को स्ट्रॉबेरी वाला केक लेकर आना डाड़ी प्लीज मुझे वह बहुत अचा लगता है एफ वह बहुत अचा लगता है यद्वान जवाब ओप प्लीज मुझे वह बहुत अचा लगता है झाल झाल साथ बजनेवाने, मैसेज आता ही होगा स्टेला, तुमने लास्ट येर का मैसे सुना था? नहीं, मैं मिस्स कर गए थी लुए जानी भ्याग जनी आओ न, मैसेज आने वाला है मैं आन करती हूँ क्रिस्मस का संदेश क्या है? इसका सार तीन शब्दों में किया जा सकता है जो तीन वस्तुएं हैं पालना, क्रूस और मुकुट जब हम पहले क्रिस्मस का स्मरण करते हैं तो हमें याद आता है पालना क्योंकि दो हजार वर्ष पहले फिलिस्तीन की एक सर्द रात एक बालक जन्मा था उसका जन्मस्थान एक गोशाला थी तथा उसका पालना और कुछ नहीं वरंचर नी थी ये इसलिए के मरियम और यूसुफ गरीब थे और बैतलहम की किसी भी चोटी से चोटी सराय में जगे नहीं थी परन्तु उसका जन्मसाधार नहीं था बाइबल बताती है कि उस पहली क्रिसमस की रात में स्वर्ग दूत ने बैतलहम के बाहर चरवाहों से कहा मत डरो देखो मैं तुम्हें बड़े आनंद का सुसमाचार सुना रहा हूँ ये सब लोगों के लिए होगा लेकिन इसका अर्थ क्या है तो हजार साल पहले किसी बालक के जन्म लेने से हमारे संसार और जीवनों में आखर क्या फर्क पर सकता है हर युद्ध के दौरान छोटे बच्चे अपने घरों में रहते हैं जबके उनके पिता युद्ध के लिए चले जाते हैं और बहुत सी माताएं बच्चों के मन में पिता की याद ताजा रखने की पूरी कोशिश करती हैं दूसरे विश्व युद्ध के दौरान एक मा अपने छोटे से बेटे को प्रते दिन सोने के कमरे में ले जाकर उसे पिता की तस्वीर दिखाती थी जो युद्ध पर गए हुए थे एक दिन बच्चा अपने पिता की तस्वीर को बड़ी चाह से देखता रहा फिर वो अपनी मा से बोला मा कितना अच्छा होता यदि पिता जी इस तस्वीर के फ्रेम से बाहर निकला थे सदियों से लोग आस्मान की तरफ देकर यास लगाए हैं कि उस स्वरगी फ्रेम में से परमेश्वर निकल कर आएं अपनी पहचान कर आएं और हम में मिल जाएं बाइबल बताती है कि परमेश्वर ने बैतलहम की उस साधारण सी गौशाला में ठीक ऐसा ही किया प्रभु येश्व मसी किसी साधारण बालक के समान नहीं थे ये चाहे हमें अजीब और समझ से परे लगे बाइबल के अनुसार कुवारी मां से जन्मा ये बालक मनुष्य की रूप में परमेश्वर था उसने जगत की सोच को बदल डाला क्या आप चकत हैं कि परमेश्वर को जान पाना संभव है हाँ आप जान सकते हैं पहले क्रिस्मस के उस पालने के कारण जान सकते हैं परमेश्वर ने मनुष्य रूप धारण किया प्रभु येश्व के रूप में उन्होंने ऐसा क्यों किया? इसलिए कि वो हम से प्रेम करते हैं और चाहते हैं कि हम उन्हें व्यक्तिगत रूप से जाने इस क्रिस्मस के समय आप उन्हें जान सकते हैं उनकी ओर फिर कर विश्वास और भरोसे के साथ परन्तु हम क्रिस्मस को अलग नहीं कर सकते उस क्रूस से जिस पर प्रभु येश्व मारे गए प्रभु येश्व इस जगत के सबसे बड़े शिक्षक रहे हैं परन्तु उनके आने का प्राथमिक उद्देश परमेश्वर और मनुष्य का मेल कराना था उनके जन्म की घोशना करने वाले स्वर्गदूत ने कहा वो अपने लोगों का उनके पापों से उध्धार करेगा प्रभु येश्व स्वैम अपनी मृत्यू के विशय में कहते हैं इस अंत के कारण मैंने जन्म लिया इसके वर्षों बाद प्रेरित पौलुस ने लिखा मसी येश्व पापियों के उध्धार के लिए संसार में आए जब आप समाचारों की सुर्कियां पढ़ते हैं या खबरों को सुनते हैं तो आप ये महसूस करते हैं कि मनुष्य जाती में कहीं कुछ गंभीर समस्या है घ्रिना, वासना, लोब, हिंसा, इर्श्या और भ्रष्टाचार हजारों रूप में रोज हमारे सामने प्रकट हो जाते हैं मनुष्य एक विरोधा भास के समान है जहां एक तरफ वो प्रदर्शत कर सकता है भलाई, प्रेम, कृपा और करुणा वहीं दूसरी तरफ, उसके हृदे और दिमाग में हर प्रकार का विद्रोह, दुष्टता और पाप भरा पड़ा है आज के संसार की सबसे बड़ी समस्या राजनेतिक नहीं है, नहीं सामाजिक और आर्थिक है सबसे बड़ी समस्या है मनुष्य हृदे बाइबल के अनुसार मनुष्य जाती बीमारी से पेड़ी थे इस बीमारी ने जिसे बाइबल पाप कहती है, मनुष्य के जीवन और समाज के हर पहलू को प्रभावित किया है इस से भी बढ़कर इसने हमें उस परमेश्वर से दूर कर दिया, जिसने हमें स्रिजा और चाहा कि हम उसकी संगती में रहें चाहे हम क्रूस की उस मृत्यु को पूरी तरह न समझ पाएं परन्तु ये परमेश्वर की इच्छा थी कि हम उसके पास वापस लोटाएं मसीध द्वारा हमारे पापों की क्षमा संभव हो पाई हमें हमारे पापों की क्षमा मिल सकती है तथा परमेश्वर से हमारा मेल हो सकता है केवल उस क्रूस के कारण आप देख सकते हैं कि क्रूस और पुनरुथान मनुश्य की एक मात राशा है ये महत्वपूर्ण घटना जो 2000 वर्ष पहले हुई थी परमेश्वर हम सबसे कह रहे हैं मैं तुमसे प्रेम करता हूँ तुम्हें क्षमा करना चाहता हूँ तुम्हें पास लाना चाहता हूँ तुम्हें नया हृदय डालना चाहता हूँ तुम्हें शान्ति आनंद और भविश्य की आशा देता हूँ यही कृस्मस का शुव संदेश है, क्रिस्मस का संदेश पालने के साथ ही समात नहीं होता, क्रूज के साथ भी नहीं होता, ये तब तक समात नहीं होगा जब तक कि हम मुकुड को न देख लें। एक दिन मानव इतिहास का महिमा मई अंत होगा, बाइबल के अनुसार मसीह का दोबारा आगमन होगा, परमेश्वर के राज्जिकों अंतिम और निरनायक विजय दिलाने के लिए, हाँ, भविश्य के लिए आशा है, क्योंकि ये शुमसी राजाओं के राजा और प्रभूं के प्रभू की तरह आएंगे, नियू यॉर्क में स्थित संयुक्त राश्ट्र की मारत के उपर पत्थर की स्लेट पर, एक पद अंकित है, भविश्य के विशय में, बाइबल की अशाया पुस्तक में से, जो अभी तक पूरा नहीं हुआ, लिखा है, वो अपनी तलवारों को पीट कर हलका फाल और अपने भाले को हसिया बनाएंगे, फिर कोई देश दूसरे के विरुधिना तलवार उठाएगा, और न लोग भविश्य में युद्ध की विद्या सीखेंगे, कितना सुखद विचार है, ये विचार युद्ध से ठके हारे और हताश अंगिनत लोग तुने अपने शिश्यों को सिखाई, तेरा राज्या आए, तेरी इच्छा जैसे स्वर्ग में पूरी होती है, वैसे पृत्वी पर भी हो, ये समय है समय का अंत, वो समय जब वो बेतलहम की चर्नी में आए और कलवरी क्रूस पर मारे गए, एक बार फिर महिमा और सामर्थ क फिर आएगा और उसके साथ एक नया आकाश और प्रित्वी होगी, जिसमें धार मिक्तावास करेगा, ये सब कुछ और इससे भी कहीं बढ़ कर है, आशा और क्रिसमस की खुशी, मैं चाहता हूँ कि आप मेरे साथ उस छोटी सी प्रार्थना को दोहराएं जो मैं करना चाहत हे प्रभू, मैंने पाप किया है, मैं माफी चाहता हूँ जो उपर से दिखावे के क्रीम से धका होने के कारण अच्छा दिखता है, पर अंदर से किसी काम करने है। प्रभू, क्या अभी मेरे जीवन में आशा है? क्या उमीद है? प्रभू, प्रभू… थेंक यू प्रभू, आपने मेरी प्रात्ना सुनी और कुबूल की, थेंक यू प्रभू, थेंक यू ताड़ी केक! प्रभू, यह जला हुआ केक लाकर मैने बच्चों को धोका दिया है, प्रभू. प्रभू, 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 जौनी क्या केक लिके है अपने बेकरी से, इक्स रेली वंडर्फूल, हम फॉर्वस थेक्क्यू ब्रभू, याच्य रिकाम ये विरकल आप ये कर सकते हैं ब्रभू तन्यवाद, मैं आज जान गया हूं के मुझ जैसे पापी के लिए भी उमीद है, आशा है थेंक्यू लौड, थन्यवाद, थेंक्यू हैपी क्रिस्मस बॉस हैपी क्रिस्मस जानी, क्या बात आज बाप खुशन अजर आ रहे हैं क्या कर दूसरी लोटी निकल आई है प्रभु योशु ने मेरे पापों को माफ कर दिया, मुझे नई जिंदगी दी है, बॉस आज की इस पवितर सुभा के साथ ही मेरे मन में एक नहीं सुभा आई है ग्यान का उजाला लेकर खुशों का ज्होंका लेकर अब मेरे मन में कोई लालच नहीं बस है तो सिर्फ पीस है, शांती है क्योंकि प्रभु योशु ने मुझे माफ किया और मुझे च्छू लिया आज मैं बहुत खुशों बहुत यहीं खुशी बाटने के लिए में आया था थांक यू जानी जब मन में सवेरा आता है तो जीवन में भी सवेरा आता है अगर अस इशू ने तुझे माफ कर दिया है तो मैं भी तुझे माफ कर सकता हूँ अफर और अल I am also his follower यह लग आशा की पुश्टक The Book of Hope यह तुमें सही मार्ग दिखाएगी सही रास्ता बताएगी इसे पढ़कर तुम जिन्दगी का टुट समसकोगी जिन्दगी की सचाई तुमें मालू हो जाएगी तुम्हारे मन में जो भी इंतकार है तुम दूर हो जाएगा और तुम खुद बखुद प्रभू के चरनों में चर जाओगी और हाँ जॉनी कल से तुम काम परा रहे हो तुम जाओगी याँग प्रेज दे लौग देखा आपने किस तरह जानी बेकर का जीवन बदल गया और उसके पाप शमा हो गया आप कह भी जीवन पर भूई श्योमसी बदल सकते है अगर आपके हदय को भी इस किशमस के संदेश ने चुआ है तो आप मेरे सासाथ इस पच्चाताब की प्रार्थना को दोर आईए प्रभू मैं इस सुच्छन अपने पापों की च्मा मांगता हूँ और अपने हिर्दे के दोर आपके लिए खोलता हूँ मैं आपको अपने प्रभू और उद्धार करता स्विकार करता हूँ इस किशमस मेरे हिर्दे में जन लीजी और मेरे प्रार्थना को कबूल कीजी क्योंकि ये प्रार्थना मैं प्रभू ईशमस्य के नाम से कर रहा हूँ आमीन दोस्तों इस किशमस के शुबाउसर पर हम आपके एक मुफ्ट उपाहर देना चाहते हैं आशा की पुस्तक ये पुस्तक कई भाषावां के लोगता है हमें आज जी लिखिए हमारा पता है माई होप इंडिया पोस्ट बॉक्स समर बावन सके दरभाद पांच सुन्य शुन्य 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 तीन आंदर प्रदेश भारत परमेश्वर आपको आशिश दे किस्मस की बहुत बहुत शुब कामना है प्रभू कित्ति हो